कैसे हो दोस्तों, उम्मीद है सभी लोग अच्छे होंगे। ये है Dream11 स्ट्रेटजी का एपिसोड 2। लेकिन अगर आपने एपिसोड 1 नहीं देखा है तो देख लेना, यूट्यूब पे सर्च करके Dream11 5 टिप्स या फिर 5 सीक्रेट्स ऑफ Dream11 आपको ये वीडियो दिख जाएगी। इस वीडियो को जाकर के देख के आइए, तभी ये वीडियो देखिएगा, या फिर इस वीडियो की लिंक यहां आई बटन पे भी लगा देता हूं, इसको जरूर देख लीजिएगा। और अगर आप डायरेक्ट कॉम्बिनेशन बनाना सीखना चाहते हैं तो इस टाइम इस टाइम पे जाकर के जरूर देखिए, आपको डायरेक्ट यहीं पर जंप कर जाइएगा जहां से डायरेक्ट कॉम्बिनेशन बनाना मैंने सिखाया है। लेकिन अगर आप जानना चाहते हो कि Dream11 में मैक्सिमम कॉम्बिनेशन कितने बन सकते हैं, सो वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए। एक एक चीज मैंने प्रूफ करके बताया है। और मैं तो सबसे यही कहूंगा कि इस वीडियो को डाउनलोड कर लीजिए या फिर आप सेव करके रखिए, किसी भी टाइम में पूरी वीडियो देखना। इतनी लंबी वीडियो मैं बनाता हूं ताकि आप लोग कुछ सीख सको। इतना लंबा वीडियो बनाने का करेज कोई नहीं उठाता है, मैं लेके आता हूं क्योंकि आप लोगों को मेरा मकसद साफ है, कुछ ना कुछ सिखाऊं और सही तरीका से टीम बनवाना सिखा दूं। ये हमारी जिद है, ये हमारी जिद है कि मैं सही, सही तरीके से आप सबको टीम बनवाना सिखाऊं। तो चलिए वीडियो को मैं आगे बढ़ते हैं, शुरू से एंड तक वीडियो को जरूर देखिए। हम सभी Dream11 खेलते हैं और हम सभी की चाहत होती है कि एक न एक दिन हम Grand League, जो कि करोड़ों वाली लीग होती है, उसे जीत जाए। और इस सपने, इस चाहत को लिए हुए हम डेली मेगा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करते हैं जो 49 वाली लीग होती है। लेकिन क्या कभी हमने, कभी आपने यह सोचा है कि इस लीग में हमारे और आपके जीतने के चांसेस कितने होते हैं? हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो एक टीम के बजाय 20 टीम लगाते हैं, क्योंकि फैंटेसी एप्लीकेशन वालों ने 20 टीम लगाने की हमें छूट दे रखी है। एक ही कॉन्टेस्ट में हम अपना 20 टीम लगा सकते हैं। और बहुत सारे लोग तो इतने होशियार अपने आप को मान, जो Grand League जीतने की लालच में तीन तीन चार चार मोबाइल से एक ही एप्लीकेशन को लोड करते हैं और वहां पर अपनी टीम लगाते हैं। और ऑलमोस्ट 100-200 टीम के साथ भी ऐसे लोग हैं जो खेलते हैं। अब यहां पे मैं एक चीज आपको बताऊं कि ये जो 20 टीम है ना, ये अगर आप बहुत पुराने यूजर होंगे Dream11 के या फैंटेसी यूजर होंगे तो आपको पता होगा ये 20 टीम भी नहीं था। पहले केवल टीम लगाने के ऑप्शन हुआ करते थे, काफी टाइम पहले की मैं बात कर रहा हूं। जो भी लोग उस टाइम से Dream11 खेल रहे हैं कमेंट करके हमें जरूर बताना। अब इतनी सारी टीम, कोई 20 टीम लगा रहा है, कोई 100-200 टीम लगा रहा है। यहां पर मेरा एक सवाल है, मेरा यह सवाल है कि लाइनअप के बाद जो हमें 20 से 30 मिनट मिलते हैं, अगर लाइनअप के बाद एक या दो प्लेयर भी चेंज होता है तो आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो सही से सही से उन 20 टीम को ठीक कर पाएंगे सही कॉम्बिनेशन के हिसाब से? मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं 10 टीम भी लॉजिकली और एनालिसिस के साथ में आप लोगों में से कोई भी ठीक नहीं कर पाएंगे। जल्दी जल्दी के चक्कर में सभी टीम डिस्ट्रॉय हो जाती, मतलब बिना लॉजिक के, बिना तथ्य के और बिना फैक्ट के वो सारी टीम होती है। क्या आपको ऐसा लगता है कि अगर आपने 20 टीम लगा ली तो सारी जितनी कॉम्बिनेशंस बनने वाली वो बन गई, या 200 टीम आपने लगा ली, या मान लो 2000 टीम आपने लगा ली, तो क्या मैक्सिमम कॉम्बिनेशन आपने बना लिए? क्या आपके जीतने के चांसेस बढ़ गए और क्या आपके सारे कॉम्बिनेशन बन गए? क्या मैं एक बात यहां पर स्पष्ट कर दूं कि आपके जितने भी रिलेटिव है या फिर आपके जितने भी दोस्त यार है, खानदान के लोग हैं या गांव या शहर के लोग हैं, सभी के फोन को लेकर के आप लाखों टीम भी अगर बना लोगे तो भी आप वो कॉम्बिनेशन नहीं बना पाओगे पूरा कॉम्बिनेशन जितने भी Dream11 पे बन सकते हैं वो आप नहीं बना पाओगे, और जितनी ज्यादा कॉम्बिनेशन बनाने की पॉसिबिलिटीज है Dream11 पे वो आप पूरा नहीं कर पाएंगे। और एक और बात मैं बताता चलूं कि जितने ज्यादा कॉम्बिनेशन आप बताओ बनाओगे, जितना ज्यादा टीम बनाओगे, आपके हारने के चांसेस उतने ज्यादा बढ़ जाते हैं, आपके जेब से उतने ज्यादा पैसे जाने के चांसेस और बढ़ जाते हैं। सो मैं मोटे तौर पे आपको इस वीडियो में पहले तो यह बताना चाहता हूं कि आखिर कॉम्बिनेशन बन कितने सकते हैं, how many combination can be make on Dream11। मैं आपको यह प्रूफ करके बताऊंगा कि Dream11 पे मैक्सिमम कितनी कॉम्बिनेशंस आप बना करके चल सकते हो। सो, मैं आपको एक सिंपल कैलकुलेशन बताता हूं। टोटल जो हम टीम बनाते हैं ना, तो हमारे पास टोटल कितने प्लेयर होते हैं, 22 प्लेयर होते हैं। और इस 22 में से हमारी टीम के अंदर कितने प्लेयर होने चाहिए, टोटल 11 प्लेयर की हम टीम बनाते हैं। और ये जो 11 प्लेयर का कॉम्बिनेशन इस 22 में से अगर आप बनाने जाएंगे तो क्या करना होगा, पहले इस 22 में से हमें 11 लेने होंगे, फिर उस 11 को हटा करके या फिर 11 में से एक प्लेयर हटा के दूसरे प्लेयर को रखना होगा, फिर दू, दूसरे को हटाकर तीसरे को, फिर इसको, फिर इसको, ऐसे करके जो कॉम्बिनेशन हम बनाएंगे तो टोटल जो मैक्सिमम कॉम्बिनेशन बनता है वो बनता है seven lakh five thousand four hundred and thirty two, यानी सात लाख पांच हजार चार सौ बत्तीस कॉम्बिनेशन बनते हैं सिर्फ प्लेयर के। अब प्लेयर तो हम चुन लिए, ये टीम हमने बना ली एक, ठीक है, इसमें प्लेयर का कॉम्बिनेशन हमने बना लिया। अब प्लेयर के चुनने के बाद हम क्या करते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन भी बनाते हैं। तो अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन सेलेक्ट करेंगे तो ऑलमोस्ट वो जो कैप्टन वाइस कैप्टन सेलेक्ट होगा वो कितनी बार होगा, 110 टाइम्स, 110 मरतबा हम क्या करेंगे, सीवीसी सेलेक्ट करेंगे। तो हमने जो टीम का सेलेक्ट कॉम्बिनेशन प्लेयर का बनाया था वो कितना था, ऑलमोस्ट 7 लाख, और 110 में मल्टीप्लाई करिए तो टोटल जो कॉम्बिनेशन ऑलमोस्ट बन करके आते हैं हमारे पास वो बन करके आते हैं seven crore seventy five lakh ninety seven thousand five hundred and twenty. बस यहीं तक बात नहीं है, अगर इसके बाद एक स्टेप जाएंगे तो जो हमने कैप्टन वाइस कैप्टन सेलेक्ट किया है मेरे भाई यहां पे, उस कैप्टन वाइस कैप्टन को रोटेट भी तो करेंगे। कभी इसको कैप्टन करेंगे तो इसको क्या करेंगे, वाइस कैप्टन करेंगे। इसको रोटेट करने में यह कॉम्बिनेशन और बढ़ेगा, ठीक है, इनफैक्ट इससे ज्यादा भी होगा। तो ऑलमोस्ट हम मान के चल रहे हैं टोटल 8 करोड़ कॉम्बिनेशन यहां पे बन रहे हैं। अब ये 8 करोड़ कॉम्बिनेशन जो बन रहा है एक मैच में, एक मेगा लीग में, तो यहां पर हमारे जीतने के चांसेस कितने हैं, point zero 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 one percent से भी कम है हमारे जीतने के चांसेस। फिर ये 200 टीम हो या 20 टीम हो, बनाने का फायदा क्या है, ये आप खुद सोच सकते हैं। देखिए मैं ये नहीं कहता हूं कि आप जीत नहीं सकते हैं, मगर ब्लाइंडली हमें अपने पैसों को इन्वेस्ट नहीं करना है। मेहनत से हम सब पैसे कमाते हैं और उस पैसों को कुछ मल्टीप्लाई करना चाहते हैं। उस पैसे से हम चाहते हैं कि कभी हम 1 करोड़ वाली लीग में रैंक पे आए, जो मेहनत की कमाई होती है उससे। तो ब्लाइंडली हमें अपने पैसों को इन्वेस्ट नहीं करना है। दोस्तों ये जो कैलकुलेशन हमने किए हैं, इस कैलकुलेशन को करने के लिए हमने परमुटेशन और कॉम्बिनेशन के फॉर्मूला का यूज किया है, जिसमें आप लोग अगर मैथ्स से पढ़े होंगे 11 12 तो फैक्टोरियल का भी यूज होता है। ये मैं बस आंकड़ा लगाने के लिए, आप सबको समझाने के लिए एक रफ आइडिया आपको दिया हूं, लेकिन अगर कोई लोग जो प्रोग्रामिंग की जानकारी रखते हैं उनके लिए मैं बता दूं, चूंकि मैं खुद भी I am a bachelor in computer application, मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, प्रोग्रामिंग का कुछ कोड भी बता देता हूं जो अगर आप जावा के अंदर कंपाइल करोगे तो आपको रिजल्ट्स भी मिलेंगे। ये कुछ कोड है जो अभी आपके स्क्रीन पे आएंगे और इस कोड को अगर आप कंपाइल करोगे तो जो रिजल्ट निकल के आएगा, ऑलमोस्ट जो निकल के आएगा वो निकल के आएगा 24 करोड़ 78 लाख 77,312। ये मैंने एज अ प्रूफ आप सबको दिखाया। अभी मैं आपको आगे चल के बताता हूं सिनेरियो वाइज कि आपको तीन ही टीम का कॉम्बिनेशन कैसे अलग-अलग बनाना है। क्यों नहीं Dream11 खेलने के लिए हम केवल एक ही स्ट्रेटजी को अपनाएं और एक ही स्ट्रेटजी पर अपना टीम क्रिएट करें और एक ही स्ट्रेटजी पर केवल तीन टीम का कॉम्बिनेशन बना करके चले। और आप भी अपने हिसाब से एक स्ट्रेटजी रख के चल सकते हैं कि एक ही पैटर्न पे, जिस पैटर्न पे हमने पहले मैच में टीम क्रिएट किया होगा ना, तीन टीम पहले मैच में, उसी पैटर्न पे हम पूरी सीरीज में टीम क्रिएट करेंगे। पीएसएल में पूरी सीरीज में एक ही पैटर्न पे, मान लो ipl के पहले मैच में हमने जिस पैटर्न पे टीम क्रिएट किया उसी पैटर्न पे वो तीन टीम जो हम पहले मैच में क्रिएट कर रहे हैं पूरे 70 मैच में ipl के हम क्रिएट करके चलेंगे। अब एक कैलकुलेशन में हम आप लोगों को बताते हैं कि अगर आप हर मैच के अंदर 20 टीम क्रिएट करते हैं, ठीक है, हर मैच में मान लो आप 20 टीम क्रिएट करते हो तो आपके डेली हर मैच के अंदर कितने रुपए लगते हैं, 980 रुपए लगते हैं। 49 वाला लीग अगर आप ज्वाइन करते हो तो 49 मल्टीप्लाई 20 टीम कितना लगा, 980 रुपए लगे। और ipl में 70 मैच में मान के चल रहा हूं, होते 74 है लेकिन 70 मैच मान के चल रहा हूं तो 70 मल्टीप्लाई 980, 68,600 रुपए आपके लगे अगर आप हर मैच में 20 टीम क्रिएट करते हो तो। और देखिए यहां पर अब जो 20 टीम क्रिएट करोगे ना भाई, तो उस 20 टीम में से आपके 10 से 12 टीम ऐसी होगी ना जो विनिंग जोन से बाहर चली जाएगी, 100% जाती ही है। अगर आप लोग मैच खेलते हो ना मल्टीपल टीम लगा करके तो आपको पता होगा। तो 12 मैच देखो, 12 टीम जो है ना यहां पे टीम होगा, 12 टीम मल्टीप्लाई 49 यानी कि 588 और 70 मैच में हमने टीम लगाया, 70 मैच के ipl में हमने टीम लगाया, जो 12 टीम हमारी विनिंग जोन से बाहर गई, तो टोटल 41,160 रुपए, लगभग 40,000। ये जो 20 टीम हम लगा रहे हैं उसमें पूरे 70 मैच में पूरे ipl के अंदर हमारा नुकसान कितना हो रहा है, 40,000, 41,000 हमारा नुकसान हो रहा है। अब आपने ये समझा कि 20 टीम लगा करके नुकसान कितना हो रहा है, 40,000। वहीं पर अगर आप हर मैच के अंदर केवल 3 टीम का कॉम्बिनेशन लगाते हो तो आपके लगते हैं 49 रुपए, डेली लगते हैं आपके कितने, 147 रुपए। और वही ipl के 70 मैच के अंदर आपने 147 मल्टीप्लाई 70 कितना हुआ, 10,290, ऑलमोस्ट 11,000 रुपए। कितना, 10,290, ऑलमोस्ट 10 से 11,000 रुपए आपके कितने हुए, लॉस हो रहा है अगर वो सभी टीम विनिंग जोन से बाहर चली जाती है तो भी। लेकिन यहां जो 3 टीम आप बनाओगे वो टीम रिस्की टीम बनाओगे, कॉम्बिनेशन बढ़िया बनाओगे, हारने के लिए खेलोगे तो भी आपके लॉस कितने हो रहे हैं, केवल 10,000। वहां 20 टीम लगा करके कितना लॉस हो रहा है, ध्यान से समझो, 40,000।
फिर भी नहीं जीत पा रहे हो, लेकिन यहां तीन टीम लगा करके कितना लॉस हो रहा है? केवल दस हजार। प्रॉफिटेबल रास्ता कौन है, आप खुद सोचो। तीन टीम लगा के हम कितना पैसा लगा रहे हैं अपना? लगभग ग्यारह हजार, लेकिन बीस टीम लगा करके कितना लगा रहे हैं? लगभग चालीस हजार। और जीतने की पॉसिबिलिटीज कितनी है दोनों सिनेरियो में? जीतने की पॉसिबिलिटीज उतने ही है, लगभग बराबर है, क्योंकि टोटल कॉम्बिनेशन मैक्सिमम कितना बन रहा है? आठ करोड़। चाहे हम तीन लगाए या बीस लगाए, बात तो वही है, ठीक है। तो क्यों ना हम तीन टीम लगा करके लॉजिकली अपना इन्वेस्टमेंट करें और हम अपना लॉस को कम करें, क्योंकि देखिए यार पैसे हमारे हैं, मेहनत से हम कमाते हैं और पैसों की हिफाजत करना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसीलिए इस वीडियो में अब देखिए लगाना कैसे है, हर सीरीज में किस स्ट्रेटजी पे टीम बनाना है और किस तरीके से आपको लॉजिकली कैलकुलेशन के साथ में कैसे आपको टीम इन्वेस्ट करना है, पैसे इन्वेस्ट करने हैं, वो मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में, ताकि आप सीरीज खत्म होने के बाद भी प्रॉफिट में ही रहो। और अगर आपकी किस्मत ने साथ दिया मेरे भाई, उसी तीन टीम से, उसी तीन टीम से कभी ना कभी एक रैंक पे भी आ सको। वैसी एनालिसिस, वैसी चीजें मैं आपको बताता हूं। क्रिकेट में या फिर किसी भी खेल में दो तरह की टीम होती है हमेशा, एक स्ट्रांग टीम होती है और एक वीक टीम होती है। पहले तो आप यह समझिए कि स्ट्रांग टीम कौन होती है। और देखिए चाहे कोई भी खेल हो, अभी हम क्रिकेट की बात कर रहे हैं तो क्रिकेट की बात करेंगे, स्ट्रांग टीम कौन होती है उससे भी पहले कुछ लोगों का कहना यह है यार कि क्रिकेट बैटिंग का खेल है, कुछ लोगों का कहना है कि क्रिकेट बॉलिंग का खेल है, और मेरा भी मानना है कि क्रिकेट बॉलिंग का ही खेल है। जिस भी टीम के पास विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर होते हैं, जो विकेट निकाल सकते हैं, उसके जीतने के चांसेस हाई होते हैं। जिस टीम के पास स्ट्रांग बॉलिंग लाइनअप नहीं है तो वहां पे क्या होगा, सामने वाली टीम के एक एवरेज बैट्समैन भी आकर के अच्छा खासा स्कोर करके चले जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए क्रिकेट में स्ट्रांग टीम वो मानी जाती है, वो होती है जिसके पास एक स्ट्रांग यूनिट होता है बॉलर्स का, यानी कि उसका बॉलिंग यूनिट जो है वो मजबूत होता है, उसको मजबूत टीम माना जाता है। दूसरी तरफ कमजोर टीम वो होती है जिसके बॉलिंग यूनिट में उतना दम नहीं होता है, उतना धार नहीं होता है, पिच से सपोर्ट होने के बावजूद भी वो बॉलर विकेट नहीं निकाल पाते हैं, वो वो टीम जो होगी वो होगी कमजोर टीम। तो आपको बेसिकली क्रिकेट में तीन तरीके के मैच होते दिखाई दे सकते हैं। पहला मैच हो सकता है दोस्तों स्ट्रांग वर्सेस स्ट्रांग का, यानी कि दो टीम के बीच में मैच होगा, या तो एक स्ट्रांग, दोनों टीमें स्ट्रांग होंगी, तो पहला सिनेरियो कौन होगा, स्ट्रांग वर्सेस स्ट्रांग का। दूसरा सिनेरियो कौन होगा, स्ट्रांग वर्सेस वीक का, एक टीम मजबूत होगी दूसरी टीम कमजोर होगी। तीसरा जो सिनेरियो होगा वो होगा कमजोर वर्सेस कमजोर का, यानी वीक वीक का मैच होगा। और इन्हीं तीनों सिनेरियो पे पूरी क्रिकेट, पूरा क्रिकेट का मैच होता है, या फिर जितने भी स्पोर्ट्स है उन सब के बीच में मैच होता है। अब जब बात डेटा और प्रूफ्स की चल रही है तो मैं दोस्तों एक डेटा और दिखाना चाहूंगा। केवल और केवल छप्पन परसेंट लोग ऐसे जो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो देखते हैं, यानी कि सौ में से तैंतालीस लोग ऐसे हैं जो चैनल को बिना सब्सक्राइब किए वीडियो देखते हैं, और सब्सक्राइब करने में आपका 0.15 सेकंड लगता है। सब्सक्राइब करके आगे बढ़िए। अब इन तीनों परिस्थिति में हम अलग-अलग, जब ये तीनों में से कोई भी परिस्थिति आ जाए तो तीन-तीन कॉम्बिनेशन कैसे बना सकते हैं उसकी बात करते हैं, यानी सॉल्यूशन की। तीन कॉम्बिनेशन हमें बनाना है और अगर उन तीनों में से कोई भी परिस्थिति हो तो कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे When there is a match between strong versus weak team, then what should be our strategy to make three teams? जब स्ट्रांग और वीक टीम के बीच में मैच होगा तो हमारा स्ट्रेटजी क्या होगा ये तीन टीम क्रिएट करने का, इसके बारे में हम बात करेंगे। सो, सबसे पहले मैं तीन कॉम्बिनेशन बनाने के लिए अलग-अलग सिनेरियो बताऊंगा। देखिए, पहली चीज जो आपको याद रखनी है वो ये याद रखनी है, तीनों टीम के अंदर जब भी ऐसा मैच हो, जब स्ट्रांग और वीक का मैच हो, तीनों टीम के अंदर तीन से चार ऐसे प्लेयर होने चाहिए जिसका सिलेक्शन परसेंटेज तीस परसेंट से कम हो। तीनों टीम में तीस परसेंट से कम वाले प्लेयर होने चाहिए। कितने? तीन से चार। पहली चीज याद रखना। उसके बाद जब आप पहला कॉम्बिनेशन बनाने जाओ, पहली टीम बनाने जाओ, उस टीम में आपको याद क्या रखना है वो मैं आपको बताता हूं। स्ट्रांग और वीक टीम का मैच है, स्ट्रांग टीम अगर पहले बैटिंग करेगी, ध्यान से समझते चलना, स्ट्रांग टीम की अगर पहले बैटिंग होगी तो स्ट्रांग टीम के टॉप फोर प्लेयर में से, टॉप फोर जो बैट्समैन होंगे उसमें से एक बैट्समैन को आपको कैप्टन करना है और उसी स्ट्रांग टीम के बॉलिंग सेक्शन में आपको आना है और हर टीम में कोई ना कोई स्पिनर होता है, उसी स्ट्रांग टीम के किसी एक स्पिनर को आपको क्या करना है, वाइस कैप्टन करके चलना है। पहली चीज ये याद रखना है। उसके बाद मान लो स्ट्रांग टीम अगर पहले बॉलिंग करे, पहले बैटिंग तो आपने समझ लिया, अगर स्ट्रांग टीम पहले बॉलिंग करेगी तो आपको क्या करना है, तब आपको करना है स्ट्रांग टीम के बॉलिंग सेक्शन में ऐसा बॉलर ढूंढना है जो पावर प्ले प्लस डेथ के अंदर बॉलिंग करे, पावर प्ले डेथ में बॉलिंग करे, उस बॉलर को आपको कैप्टन करना है और स्ट्रांग टीम के ही टॉप थ्री प्लेयर में, टॉप थ्री यहां से जो बैट्समैन होंगे उस तीन में से किसी एक बैट्समैन को क्या करना है, कैप्टन करके चलना है। पहला टीम जो हमें बनाना है, पहला कॉम्बिनेशन वो ये बना के चलना है, कब? जब स्ट्रांग और वीक टीम का मैच होगा। दूसरा कॉम्बिनेशन हमको क्या बनाना है वो मैं आपको समझाता हूं। जो दूसरी टीम हम बनाएंगे दोस्तों वो बना करके चलेंगे, स्ट्रांग टीम के टॉप थ्री बैट्समैन को हम अपनी टीम में क्या करेंगे, फिक्स लेकर के जाएंगे। जब हम स्ट्रांग टीम के टॉप थ्री, यानी कि ये दूसरी टीम हम बना रहे हैं, पहला कॉम्बिनेशन मैं बता दिया हूं, दूसरा टीम जब हम बनाएंगे तो स्ट्रांग टीम के टॉप तीन प्लेयर को अपनी टीम में लेंगे और उसी टीम के तीन से चार बॉलर, यानी कि सभी बॉलर को ऑलमोस्ट रख करके अपनी टीम को क्रिएट करेंगे। और इसी टीम के जो तीन प्लेयर हमने टॉप ऑर्डर में से लिए हैं, इस दो प्लेयर को या तो ओपनर होगा या वन डाउन होगा, टॉप थ्री प्लेयर में से हम क्या करेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन बना करके चलेंगे। ये हम दूसरा कॉम्बिनेशन बना करके चलेंगे। अब हम तीसरा टीम कैसे क्रिएट करेंगे, जब स्ट्रॉन्ग टीम अगर पहले बैटिंग करे, मान करके चलो स्ट्रॉन्ग टीम की अगर पहले बैटिंग होगी तो हम क्या करेंगे, स्ट्रॉन्ग टीम के टॉप थ्री प्लेयर में से, टॉप ऑर्डर में से किसी एक बैट्समैन को क्या करेंगे, कैप्टन करेंगे। और वीक टीम के मिडिल ऑर्डर में देखेंगे कि कोई ऐसा बैट्समैन है जो बैटिंग करना जानता हो और जिनके पास चांस हो कि वो तीन से चार ओवर बॉलिंग भी करेंगे, वो आपको पांच छह सात नंबर पे दिख जाएंगे, ठीक है। यानी कोई ऑलराउंडर ऐसा होगा तो उस प्लेयर को हम क्या करेंगे, अपनी टीम में वाइस कैप्टन करके चलेंगे वीक टीम के मिडिल ऑर्डर से। अब चूंकि वीक टीम है तो बैटिंग आ ही जानी है और बॉलिंग तीन चार ओवर करेगा, तो इस तरीके से हम ये बना करके चलेंगे। अच्छा, ये स्ट्रांग टीम पहले बैटिंग करेगी, तब तीसरे कॉम्बिनेशन में मान लो स्ट्रांग टीम अगर पहले बॉलिंग करेगी तो हम क्या करेंगे, स्ट्रांग टीम के पहले बॉलिंग में हम क्या करेंगे, स्ट्रांग टीम के ऐसे बॉलर को देखना है जो कि पावर प्ले प्लस डेथ में बॉलिंग करता हो, ठीक है, उसको क्या करेंगे हम अपनी टीम का कैप्टन करके चलेंगे। साथ ही साथ vice captain again weak team के ऐसे प्लेयर के जो मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करने आते हो और उनके पास चांस हो कि वो तीन से चार ओवर बॉलिंग करेंगे, उनको क्या करेंगे हम वाइस कैप्टन बना करके चलेंगे। तो ये हम कुछ तीन टीम बना करके कब चलेंगे, जब मैच होगा स्ट्रांग और वीक टीम के बीच में। अब बात आती है when there is a match between strong versus strong team, what should be our strategy to make three teams. जब स्ट्रांग और स्ट्रांग टीम के बीच में मैच होगा, यानी कि जब दो मजबूत टीम होगी तो हम तीन कॉम्बिनेशन कैसे बना करके चलेंगे। अब सबसे पहले यहां भी आपको क्या करना है, तीनों टीम के अंदर तीन से चार ऐसे प्लेयर लेने हैं जिसका सिलेक्शन परसेंटेज क्या होगा, तीस परसेंट से कम होगा तीनों टीम के अंदर, यह बात याद रखना। अब हम पहली टीम बनाने की तरफ चलते हैं। जब हम पहली टीम क्रिएट करेंगे, पहला कॉम्बिनेशन कब, जब दो मजबूत टीम के बीच में मैच होगा तब। स्ट्रांग मतलब क्या हुआ, टॉप ऑर्डर भी बढ़िया होगा, मजबूत होंगे, बैट्समैन भी बढ़िया होंगे, बॉलर भी विकेट टेकिंग नेचर के होंगे, तो दोनों टीम के पास ये सब अपॉर्चुनिटी होगा। तो पहला जो टीम हम क्रिएट करेंगे उसमें कैप्टन वाइस कैप्टन दोनों टीम के टॉप थ्री प्लेयर में से, ठीक है, कैप्टन वाइस कैप्टन बना करके चलना है। अगर हम स्ट्रांग टीम के दोनों एक स्ट्रांग टीम है, एक टीम के ये टीम ए है, यहां से अगर टॉप थ्री में से हम किसी को कैप्टन करेंगे तो सेम दूसरी टीम के इसी टॉप थ्री प्लेयर में से किसी को क्या करेंगे, वाइस कैप्टन करके चलेंगे। अगर यहां से किसी को कैप्टन करेंगे तो इसी तीन में से किसी को किसी को क्या करेंगे, वाइस कैप्टन करके चलेंगे। पहला सिनेरियो ये होगा, पहला कॉम्बिनेशन जो बना करके चलेंगे दोनों टीम के टॉप थ्री बैट्समैन में से कैप्टन वाइस कैप्टन बना करके चलेंगे। अच्छा, दूसरा कॉम्बिनेशन जो हम बना करके चलेंगे, दूसरी टीम जो हम बनाएंगे उसमें क्या करेंगे, दोनों टीम के बॉलर में से कैप्टन वाइस कैप्टन बना करके चलेंगे, दोनों टीम के बॉलर में से। लेकिन शर्त यह है कि ध्यान यह देना कि आपको क्या करना है, वो bowler power play plus death के अंदर बॉलिंग करता हो। अगर मान लो हम इस टीम के किसी ऐसे बॉलर को कैप्टन करके चल रहे हैं जो पावर प्ले डेथ में बॉलिंग करेगा, सेम दूसरी टीम के किसी एक बॉलर को हम क्या करेंगे, वाइस कैप्टन करके चलेंगे, या फिर इस टीम का किसी को कैप्टन करेंगे तो इस टीम का किसी बॉलर को वाइस कैप्टन करेंगे। यह हमारा दूसरा कॉम्बिनेशन होगा। तीसरा कॉम्बिनेशन क्या होगा हमारा, दोनों टीम स्ट्रांग है, हमें क्या करना है, दोनों टीम के मिडिल ऑर्डर में कोई ऐसा ऑलराउंडर ढूंढना है जिसका स्ट्राइक रेट बढ़िया और जिनके पास मौका हो यहीं से ऑलराउंडर मिलेगा जो लगभग तीन से चार ओवर की बॉलिंग भी करता हो, उस प्लेयर को क्या करेंगे हम कैप्टन करके चलेंगे। अब अच्छा, दोनों टीम स्ट्रांग टीम है तो दोनों टीम के अंदर ऑलराउंडर सेक्शन में वैसे प्लेयर मिल जाएंगे। सेम यहां से वैसे ऑलराउंडर को ढूंढना है जिसके पास तीन चार ओवर की बॉलिंग का ऑप्शन होगा, उसको क्या करेंगे हम वाइस कैप्टन बना के चलेंगे, या फिर इसके ऑलराउंडर को कैप्टन करेंगे तो इसके ऑलराउंडर को क्या करेंगे, वाइस कैप्टन बनाएंगे। यह हमारा तीसरा कॉम्बिनेशन होगा। कब, जब दो स्ट्रांग टीम के बीच में मैच होगा तब। अब बात करते हैं when there is a match between weak versus weak team, what should be our strategy to make three teams. जब कमजोर टीम के बीच में मैच हो, दो कमजोर टीम हो, तब हम जो तीन कॉम्बिनेशन बनाएंगे वो कैसे बना करके चलेंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, तो उसके बारे में भी मैं आपको समझा देता हूं। जब तीन दो टीम कमजोर टीम होगी। पहला जो कॉम्बिनेशन हम बनाएंगे वो कैसे बनाएंगे, ध्यान से समझते चलिए। पहले तो यह पता करना है कि दो कमजोर टीम होती कौन है। देखिए कोई भी सीरीज शुरू होगी ना तो आप पॉइंट टेबल देखिए, जो भी टीम सबसे नीचे पॉइंट टेबल पे हो वो दोनों टीम हर सीरीज के अंदर ऐसी टीम होगी होगी वो कमजोर टीम कंसीडर की जाएगी और वैसी टीम के बीच में मैच होगा। तो जो टीम कॉम्बिनेशन हम बनाएंगे वो सबसे पहले बनाएंगे। पहली चीज तो आप ये याद रखना, हर टीम के अंदर अगेन तीन से चार ऐसे प्लेयर होंगे जिसका सिलेक्शन परसेंटेज तीस परसेंट से कम होगा। तीन से चार प्लेयर तीनों टीम के अंदर हम लेकर के चलेंगे। अब हम पहली टीम जो बनाएंगे वो कैसे बनाएंगे, पहली टीम जो हम क्रिएट करेंगे वो बना करके चलेंगे दोस्तों। मान लो ये वीक ए टीम है और ये वीक बी टीम है, एक टीम दो टीम, ठीक है। अगर हम ए टीम से किसी एक ऑलराउंडर को कैप्टन करके चल रहे हैं, समझते चलना, किसी एक और, जो कि कमजोर टीम में सबसे सेफ सबसे सेफ तरीका क्या होता है किसी को कैप्टन करने का, ऑलराउंडर को, जिसके पास बैटिंग का भी मौका हो बॉलिंग का भी मौका हो। तो हम किसी एक टीम के अगर ऑलराउंडर को कैप्टन करें तो दूसरी टीम के किसी बॉलर को हम क्या करेंगे, वाइस कैप्टन करके चलेंगे। पहला कॉम्बिनेशन हमारा क्या होगा, यही होगा जब दो कमजोर टीम होगी तब। अब जो दूसरी टीम हम क्रिएट करेंगे वो कैसे क्रिएट करेंगे, दूसरा कॉम्बिनेशन जो हम बनाएंगे वो कैसे बनाएंगे। एक टीम के, ये मान लो टीम ए है और ये टीम बी है, एक टीम के एक ऐसे बैट्समैन को जो चार या पांच नंबर में बैटिंग करते हैं, इसको क्या करेंगे हम कैप्टन बनाएंगे। क्यों? क्योंकि ये कमजोर टीम है दोनों, तो कमजोर टीम का टॉप ऑर्डर कमजोर होता है तभी तो वो कमजोर टीम है। चार पांच नंबर के बैट्समैन की बैटिंग आएगी, इनको हम कैप्टन करेंगे। तो वाइस कैप्टन क्या करेंगे, कमजोर टीम जो दूसरी कमजोर टीम होगी यानी कि बी टीम के किसी बॉलर को हम क्या करेंगे, वाइस कैप्टन बना करके चलेंगे, वो बॉलर जो पावर प्ले और डेथ में बॉलिंग करते हैं। अब यहां पे वाइस कैप्टन बनाएंगे, पावर प्ले डेथ में बॉलिंग करेंगे, पावर प्ले में यहां से ये जो प्लेयर है हम छोड़ के चल रहे हैं, कैप्टन चार पांच नंबर वाले कर रहे हैं, इसीलिए चार पावर प्ले और डेथ बॉलर के जो बॉलर होंगे दूसरी टीम के उसको हम वाइस कैप्टन, यहां के बैट्समैन को कैप्टन करेंगे। ये हमारा दूसरा कॉम्बिनेशन होगा। तीसरा कॉम्बिनेशन जो हम बना करके चलेंगे कब, जब दो कमजोर टीम के बीच में मैच होगी, जो हमारा तीसरा कॉम्बिनेशन होगा वो जो हम बनाएंगे वो अगर कैप्टन अगर आप किसी ऑलराउंडर को बना रहे हैं, कोई भी ऑलराउंडर अगर आपको दिख रहा है यहां से, उसको अगर आप चल के यहां से कैप्टन बना करके चल रहे हो, ठीक है, अपनी टीम का, तो आपको वाइस कैप्टन, ठीक है, उस स्पिनर को बनाना है। यहां से स्पिन बॉलर मिलेगा कोई ना कोई जिसकी सेकंड बॉलिंग हो, जिसकी सेकंड बॉलिंग हो। अब ये इस टीम से भी ले सकते हो, इस टीम से भी ले सकते हो। कैप्टन किसको, किसी ऐसे ऑलराउंडर को अगर बना रहे हो किसी टीम के, तो आपको वाइस कैप्टन उसी टीम के स्पिन बॉलर को जिसकी सेकंड बॉलिंग में बॉलिंग है उसको बना के चलना है। तो ये कुछ तीन कॉम्बिनेशन हम बना करके चलेंगे जब दो कमजोर टीम के बीच में मैच होगी। और अगर फिर भी आपके पास इतना टाइम नहीं है एनालिसिस करने का और फैंटेसी को आप एंजॉय के पर्पज से खेलना चाहते हो या फिर आप जॉब करते हो आपके पास उतना टाइम नहीं होता है, तो फिर भी मैं तीन तरीका ऐसा बताने वाला हूं जिस तीन स्ट्रेटजी पर अगर आप लगातार टीम बनाओगे तो कभी ना कभी आपकी रैंक आएगी और आपकी टीम वर्क करेगी। क्या है वो तीन स्ट्रेटजी मैं बताता हूं। आपके पास अगर टाइम नहीं है तो तीन टीम आपको बनाना है। पहला टीम जो आपको बनाना है वो आपको किस स्ट्रेटजी पे बनाना है वो मैं आपको बताता हूं। पहली टीम जो हम क्रिएट करेंगे वो करेंगे दोस्तों, दो टीम यहां पर है, सबसे पहले तो आपको अपना टीम में जो कॉम्बिनेशन लेना है, जो भी टीम पहले बैटिंग करे, पहले टीम के अंदर जो भी टीम पहले बैटिंग करे उसके हम छह प्लेयर लेंगे, और जो टीम पहले बॉलिंग करे उसके क्या करेंगे, पांच प्लेयर लेंगे। ये बात ध्यान देना। उसके बाद जो भी टीम पहले बैटिंग करेगी, मान लो ये टीम पहले बैटिंग कर रही है तो इसके छह प्लेयर जो हम लेकर के चल रहे हैं यहां से, उस छह में से किसी एक प्लेयर को क्या करेंगे, कैप्टन करेंगे। और इसी टीम के इसी टीम के स्पिन बॉलर को यहां से क्या करेंगे, वाइस कैप्टन करके चलेंगे। पहले बैटिंग वाली टीम के छह प्लेयर जो लेकर के चल रहे हैं, टॉप सिक्स में से एक प्लेयर हम लेकर के चलेंगे कैप्टन में, और यहां से एक स्पिन बॉलर को हम क्या करेंगे, वाइस कैप्टन बनाएंगे। हमारा पहला कॉम्बिनेशन। अब हम आपको दूसरा कॉम्बिनेशन बताते हैं आपको कैसे टीम बनानी है। तो दूसरा कॉम्बिनेशन जो हम बनाएंगे वो ये बनाएंगे, जो भी टीम चेसिंग करने आएगी ना, चेज अगर मान लो, मान करके चलो ये टीम चेज करने आएगी तो इसके हम क्या करेंगे, सात प्लेयर लेकर के चलेंगे अपनी टीम में। और जो टीम पहले बॉलिंग करेगी, यानी कि ये चेज करेगी तो पहले बॉलिंग यही टीम करेगी, इसके क्या करेंगे, power play plus death bowler को क्या करेंगे, हम यहां से किसी एक पावर प्ले और डेथ बॉलर को कैप्टन करके चलेंगे, और इसी टीम के टॉप थ्री बैट्समैन में से किसी एक प्लेयर को हम वाइस कैप्टन करके चलेंगे। ये हमारा दूसरा कॉम्बिनेशन होगा। तो तीसरा टीम जो हम क्रिएट करेंगे वो एक बैलेंस टीम क्रिएट करेंगे। अब यहां पे क्या करेंगे, किसी एक टीम के ऑलराउंडर को क्या करेंगे, हम अपनी टीम का कैप्टन करके चलेंगे। बैलेंस टीम बना रहे हैं, किसी भी एक टीम के ऑलराउंडर को कैप्टन करेंगे, और दोनों टीम में से जो भी टीम पहले बॉलिंग करे, यानी पहले बॉलिंग करने वाली टीम के किसी एक बॉलर को क्या करेंगे, हम वाइस कैप्टन करेंगे। चाहे ये टीम बॉलिंग करे या वो टीम पहले बॉलिंग करे, पहले बॉलिंग वाली किसी एक बॉलर को वाइस कैप्टन करेंगे, और अगर वो बॉलर पावर प्ले डेथ के बॉलर हो तो और भी अच्छा। तो ये कुछ तीन कॉम्बिनेशन हम बना करके चलेंगे। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो कौन कौन कॉम्बिनेशन है बता देता हूं मैं, फिर से रिवाइज करा देता हूं। पहला जो कॉम्बिनेशन हम बना करके चलेंगे दोस्तों, वो बनाएंगे जब किसी भी टीम की पहले बैटिंग होगी तो टॉप टॉप प्लेयर हम लेंगे, टॉप थ्री प्लेयर, और उसको क्या करेंगे, अपनी टीम का कैप्टन करके चलेंगे, और उसी टीम के स्पिन बॉलर को वाइस कैप्टन। दूसरा कॉम्बिनेशन जो हम बना करके चलेंगे, इसमें चेजिंग करने वाली टीम के सात प्लेयर लेंगे और इस टीम के अंदर टॉप थ्री बैट्समैन को हम रखेंगे और उसको क्या करेंगे, अपनी टीम में कैप्टन करेंगे, और उसके बाद जो टीम पहले बॉलिंग करेगी और पावर प्ले डेथ में बॉलिंग करेगी उसको हम वाइस कैप्टन करेंगे। तीसरी टीम हम बैलेंस टीम बनाएंगे जिसमें हम ऑलराउंडर को क्या करेंगे, अपनी टीम में लेंगे, और जो भी टीम पहले बॉलिंग करेगी उसके टीम के बॉलर को हम वाइस कैप्टन करेंगे। तो ये कुछ टीम तीन रूल आपको बना करके चलने, तीन कॉम्बिनेशन ऐसे बना करके चलना है। हमेशा अक्सर लोग क्या करते हैं कि जिस पैटर्न पे आज मैच जाता है उसी पैटर्न पे हम कल मैच बनाते हैं। मान लो आज किसी कोई बैट्समैन कैप्टन बन गया तो कल को हम क्या करेंगे, अपनी टीम में बैट्समैन को कैप्टन कर देते हैं। फिर कल का मैच जिस पैटर्न पे जाता है परसों का टीम हम वैसा क्रिएट करते हैं, और ऐसा ही चलता रहता है, यानी केवल आखिरी मैच के अकॉर्डिंग चलते हैं हम। तो यह पैटर्न बिल्कुल गलत है, इस तरीके से आपको टीम नहीं बनानी है। और इस स्ट्रेटजी पर हम Grand League जीवन में कभी जीत ही नहीं पाएंगे। हमें अपना पैटर्न, हमें अपना स्ट्रेटजी खुद ही बनाना होगा और उसी स्ट्रेटजी को पूरी सीरीज में फॉलो अप करना होगा। और एक ही पैटर्न पे हमें लगातार एक टीम क्रिएट करती करते हुए चलना है, एक ही पैटर्न पे हमें अपना टीम क्रिएट करते चलना है।
एक न एक दिन आपकी टीम जरूर वर्क करेगी। तो 20 टीम लगाने से बेहतर है कि हम तीन ही टीम क्रिएट करें, लेकिन हमारा स्ट्रेटजी, हमारा पैटर्न हर मैच में एक ही होना चाहिए। इस वीडियो में जो मैंने बताया कि तीन से चार ऐसे प्लेयर जिसका सिलेक्शन परसेंटेज तीस परसेंट से कम होगा, उसको कैसे चुनना है, इस पर हमारी अगली वीडियो आएगी जिसमें हम आपको बताएंगे कि कैलकुलेटिव risky player अपनी टीम में कैसे चुने जाते हैं। अगर इस वीडियो पे दस हजार लाइक्स आते हैं और दो हजार कमेंट आते हैं, उसी वक्त मैं वो वीडियो भी लाइव कर दूंगा जो एपिसोड तीन होगा।